स्वागत है दोस्तों आपको हमारे चैनल पे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक wooden laptop stand, जो कि भैया चाइना का नहीं है, इंडिया का है। और दूसरी बात, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप जिस मर्जी हाइट पे इसको एडजस्ट कर सकते हो। Casewilla कंपनी का है, अमेज़न से मैंने इसको ख़रीदा है। और अगर बात कर ली जाए प्राइसिंग की तो भैया लगभग साढ़े तीन सौ रुपये की करंट प्राइसिंग जो चल रही है और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ जो थे देखने को मिले अमेज़न पे। तो मैंने भी सोचा क्यों ना ख़रीदा जाए। और अगर मैं बात करूँ आप अपने यूजेज़ के लिए या फिर अपने किसी फ्रेंड को गिफ्ट करने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी भी फेस्टिवल सीजन तो आ रहा है तो हो सकता है आपको ज़रूरत भी पड़े। अगर डिटेल्स की बात करें तो यह ब्राउन कलर दिया हुआ है, यहाँ पे Casewilla कंपनी का नाम है और एक यूनिट इसमें है। और अगर वेट की बात करें तो लगभग साढ़े छः सौ ग्राम यूनिट का वेट है, मतलब आइटम जो साढ़े छः सौ ग्राम की है, तो ज़्यादा वेट भी नहीं होता। अब अगर बात कर ली जाए लकड़ी की भी है कि ये लकड़ी का बना प्रोडक्ट है, तो भैया एक्चुअल wood नहीं है ये, ये हैंडक्राफ्टेड wood है, बोर्ड टाइप कोई material है। और जो है ये रैप जो है हटा लेते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको। तो ये था बॉक्स और ये है भैया laptop stand. सबसे पहले अगर बात कर ली जाए कि स्टॉप हाइट अगर बढ़ जाती तो ये पार्ट जो स्टॉप करा जिसको इंप्रूव करने की जरूरत है, ऊपर थोड़ा फिनिशिंग होती तो ज़्यादा अच्छा रहता। Casewilla की ब्रांडिंग है यहाँ पे, जो कि कहाँ काम आएगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और मैं तो आपको रिकमेंड यही करूँगा कि भैया इस तरह का अगर stand ले रहे हो तो रादर देन किसी चाइनीज़ stand को खरीदने से अच्छा है कि इस तरह का कुछ stand खरीद लें आप जो इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है। और फिट एंड फिनिश की थोड़ी सी कमी है, थोड़ा इंप्रूव किया जा सकता है, तो पचास रुपये और लेके आप शायद इसको थोड़ा पॉलिश वगैरह किया जा सकता था। बाकी भी नीचे का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का सॉलिड है, मतलब ऐसा नहीं फील होता कि अगर बात की जाए जब हाथ में आप इसको पकड़ते हैं ना तो ऐसा लगता है कि मतलब सॉलिड कोई चीज़ है, ऐसा नहीं लगता कि बिल्कुल भी कि चीप है, साढ़े तीन सौ रुपये में ख़रीदा है तो इसका मतलब चीप होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और ग्रूव्स बहुत सारे बने हुए हैं, उसका फ़ायदा ये है कि आप जिस मर्जी हाइट पे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। सेकंड चीज़, ऊपर की साइड पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे भी इतने सारे ग्रूव्स हैं जो कि हीट जो आ रही होगी ना laptop की, उसको निकालने में हेल्प करते हैं। एक प्रॉब्लम यहाँ पे आप देख सकते हो, ये थोड़ा ना स्टेबल नहीं रहता, नीचे इसके जो लेग्स हैं वो दिए हुए हैं बट बहुत छोटे हैं, जिसके कारण क्या है ये हल्का सा मूवमेंट रहता है, तो वो थोड़ा सा अनोइंग लगता है, जिसको इम्प्रूव किया जा सकता है। और बाकी एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको। अब मैंने laptop रख दिया है, यहाँ वाले पार्ट जो इस पर काम करो सेंटर पॉइंट पे, इस पर थोड़ी सी शायद फिनिशिंग देनी चाहिए थी कुछ इस तरीके की, ताकि ये गंदा ना हो, क्योंकि फिर नहीं तो चीप लगेगा। दूसरा एक और चीज़ दिखाता हूँ आपको, आप अगर इसको यूज़ कर रहे हैं और ये जो स्टैंड्स हैं ये हल्की फुल्की जो मूवमेंट है ना वो रोक नहीं पाते, तो अगर जैसे वायर के साथ अगर खींचना चाहोगे आप बहुत ही ईजिली खींच जाता है, जिसको इंप्रूव किया जाता है। बेस जो है तो बढ़िया प्लास्टिक के दिए होने चाहिए थे, जिसके कारण जो डेस्क की मूवमेंट है वो कम से कम हो। वो थोड़ी आवाज़ें भी जो है ना अजीब सी करता है, क्योंकि आप भी बताएं कि जब कोई साइलेंट जोन में काम कर रहे होते हैं तो वहाँ हल्की फुल्की मूवमेंट होगी ना, थोड़ा सुनाई देगा, जिसको भैया इंप्रूव किया जाना चाहिए था। लेंथ एंड हाइट की विड्थ की बात करी जाए तो थर्टीन इंच की विड्थ है इसकी, और जो इलेवन इंच की इसकी विड्थ है, और लेंथ जो है थर्टीन इंच की है। और ये Casewilla की ब्रांडिंग हम हट गई है तो भैया अब ये ब्रांड रह गया अमन का। अब आपको इसको खरीदोगे तो अमन के ब्रांड से ही जाएगा। अब ये ब्रांडिंग जो है कहाँ मेरे काम आ रही है मैं दिखाता हूँ। ये जो लेग था ना इसका, ये जो बेस था मैंने इस पर लगा दिया, तो थोड़ी सी तो मूवमेंट जो है ना वो भी कंट्रोल हुई। सेकंड चीज़ जो हुआ वो ये हुआ कि जो नॉइज़ कर रहा था ना ये डेस्क के ऊपर, मतलब wood के साथ जब भी मेटल या लकड़ी जब स्क्रैच करती है तो आवाज़ करती है, तो वो आवाज़ आनी आधी हो गई है। अब एक लेग का और जुगाड़ देखना है वो मैं देख लूँगा, और ये भी इम्प्रूवमेंट भी है, थोड़ा बहुत कर दो तो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। पाँच सौ रुपये के under एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट जो है ये हो सकता है। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, आप भी खरीद सकते हो।